Jharkhand में लंबे समय से हलचल मची हुई है क्योंकि BJP की नजरें Jharkhand की सत्ता पर गड़ी हुई हैं। हालाँकि राज्य में BJP को कामयाबी मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी BJP अपनी जोड़-तोड़ की कोशिश में लगी हुई है। ऐसे में अब विपक्ष ने राज्यपाल की चुप्पी पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं। क्या हो सकता है राज्यपाल की इस चुप्पी का कारण, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Jharkhand में क्या होने वाला है, इस पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं। राज्य के सीएम हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता बचेगी या जाएगी, उन्हें सदन से सिर्फ अयोग्य घोषित किया जाएगा या भविष्य में चुनाव लड़ने पर भी बैन लगा दिया जाएगा, इसका फैसला राज्यपाल को करना है। लेकिन राज्यपाल चुनाव आयोग से आई रिपोर्ट को खोलने को ही तैयार नहीं दिख रहे हैं, जिस कारण से राज्य में राजनीतिक अस्थिरता की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में अभी हाल ही में महागठबंधन के कुछ विधायकों ने राज्य के राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा था, जिसके बाद उन्होंने एक से दो दिन में फैसला लेने की बात कही है। दरअसल सत्तारूढ़ यूपीए विधायकों ने इस मामले को लेकर चुनाव आयोग की सिफारिश पर रुख साफ करने का आग्रह किया। ऐसे में राज्यपाल रमेश बैंस की तरफ से इस मामले को इतना लटकाने के चलते उन पर आरोप भी लगने लगे हैं। उधर राजनीतिक संकट के बीच राज्यपाल रमेश बैंस एक बार फिर दिल्ली पहुँच गए। अब राज्यपाल के दिल्ली दौरे ने अटकलों को और तेज कर दिया है कि राज्यपाल इस मामले में जानबूझकर देर कर रहे हैं। आपको बता दें कि यूपीए घटकों ने राज्यपाल रमेश बैंस पर निर्णय की घोषणा में जानबूझकर देरी करके राजनीतिक खरीद फरोख्त को बढ़ाने का आरोप लगाया था। इतना ही नहीं, यूपीए ने जोर देकर कहा कि एक विधायक के रूप में सीएम की अयोग्यता सरकार को प्रभावित नहीं करेगी, क्योंकि सत्तारूढ़ जेएमएम कांग्रेस आरजेडी गठबंधन को इक्यासी सदस्यीय सदन में पूर्ण बहुमत हासिल है। सबसे बड़ी पार्टी जेएमएम के 30, कांग्रेस के 18 और आरजेडी के एक विधायक है। मुख्य विपक्षी दल BJP के सदन में 26 विधायक हैं, यानी Jharkhand सरकार को गिराना BJP के लिए दूर की कौड़ी है। लेकिन फिर भी BJP कोशिश कर रही है और राज्यपाल BJP की सहायता कर रहे हैं। सिर्फ Jharkhand सरकार ही नहीं, छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से भी BJP पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। दरअसल मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि उनके राज्य में भी जल्द ही प्रवर्तन निदेशालय और आयकर विभाग के छापे पड़ते नजर आएँगे, क्योंकि Jharkhand के सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायक रायपुर के पास एक रिजॉर्ट्स में ठहरे हैं। अब इन सभी आरोपों में कितनी सच्चाई है ये बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन ये साफ है कि BJP हर तरफ से घिर चुकी है। DB Live की रिपोर्ट।